नमस्कार। Books That Speak में आप सभी का स्वागत है। आज हम जान लेते हैं थोड़ा उनके बारे में जो धरती पर हम इंसान पैदा हुए उससे भी पहले रहा करते थे। मुझे लगता है आपको पता चल गया मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। कहानी डायनासोर की। ये कहानी लिखी है Ashutosh Upadhyay जी ने। सभी चित्र इंटरनेट से साभार। और ये कहानी का अभिवाचन Asawari Doshi. और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए हमारी Website पर ज़रूर आइएगा www.booksthatspeak.com। हमारा YouTube चैनल है Books That Speak. तो मिलते हैं डायनासोर से। करोड़ों साल पहले की कहानी है ये। तब हमारे जैसे इंसान पैदा भी नहीं हुए थे। उस समय धरती पर कुछ बड़े ही विचित्र जीवों का राज था। इनमें से कुछ तो किसी ट्रक जितने बड़े थे तो कुछ मुर्गियों से भी छोटे। कुछ चार पैरों पर चलते थे तो कुछ सिर्फ दो पैरों पर। कुछ खतरनाक शिकारी थे तो कुछ डरपोक। कुछ शाकाहारी थे तो कुछ मांसाहारी और कुछ सर्वाहारी। इन रीढ़धारी जानवरों को आज हम डायनासोर के नाम से जानते हैं। डायनासोर शब्द का अर्थ होता है डरावनी छिपकली। छिपकलियों की तरह डायनासोर भी सरीसृप थे, यानी कि रेप्टाइल। लेकिन आज के सरीसृपों की तरह वे रेंग कर नहीं बल्कि खड़े होकर चलते थे। इनमें से कुछ के नुकीले आरी जैसे दांत थे तो कुछ की मोटी खाल पर धारदार तलवार नुमा अंग उगे रहते थे। कुछ डायनासोर पक्षियों की तरह उड़ते थे। आज की छिपकलियों की तरह ठंडी हवा में मस्ती से झपकी लेने के बजाय वे अपने शरीर को गर्म रखने के लिए लगातार दौड़ते भागते रहते थे। डायनासोरों का धरती पर करीब 16 करोड़ वर्षों तक दबदबा रहा। वे धरती में जन्मे किसी भी रीढ़धारी जीव से ज्यादा लंबे समय तक जीवित रहे। क्या आप इनके सुहावने चित्र देख रहे हो? हम्म करीब साढ़े छह करोड़ साल पहले डायनासोर बड़े ही रहस्यमय ढंग से धरती से गायब हो गए। फिर हमें उनके बारे में कैसे पता लगा?
असल में धरती की चट्टानें खुद पर जीवन की कहानियाँ उकेरती रहती है। करोड़ों वर्षों के दौरान रेत और मिट्टी की परतें झीलों व समुद्रों की तलहटी में इकट्ठा होती रहती है। लाखों वर्षों में ये ठोस होकर चट्टानों में बदल जाती है। इन परतों के बीच अलग-अलग समय में जीव जंतुओं और वनस्पतियों के अवशेष भी दब जाते हैं और अपनी छाप छोड़ देते हैं। बाद में यही छाप चट्टानों की परतों के बीच इन जीव जंतुओं की आकृतियों के रूप में स्थायी हो जाते हैं। ये आकृतियाँ जीवाश्म कहलाती है, जिन्हें हम सब फॉसिल्स के नाम से जानते हैं। इतिहास के अलग-अलग कालखंडों में उकेरे गए जीवाश्मों से प्राचीन सूक्ष्म जीवियों से लेकर विशालकाय डायनासोर तक का पता लगाया जा सकता है। हम ये चित्र में देख रहे हैं कि एक एक भाई साहब ये जो उन्हें एक जीवाश्म उस पर वो काम कर रहे हैं। ये है डायनासोर का कंकाल और उसकी अंदर की शरीर की रचना। दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में वैज्ञानिकों ने डायनासोर की हड्डियों के जीवाश्म खोजे हैं। इन जीवाश्मों के आधार पर उनके शरीर की बनावट, आकार और व्यवहार का पता लगाया जा सका। कई बार जीवाश्मों से जीव की मृत्यु के कारण का भी पता लग जाता है। अगर ऐसी टाइम मशीन बने जिस पर बैठकर हम डायनासोर युग में जा सके तो हम खुद को किसी दूसरी दुनिया में महसूस करेंगे। हम्म। आ जाओ, आ जाओ, वापस आ जाओ। डायनासोरों के जमाने को मेसोजोइक काल कहते हैं। तब से दुनिया इतनी बदल चुकी है कि आज ये बिल्कुल अलग दिखाई देती है। आज धरती पर महाद्वीप अलग-अलग दिखाई देते हैं। तब वे आपस में जुड़े हुए थे। जलवायु काफी गर्म थी और धरती अनोखे प्रागैतिहासिक पेड़ पौधों से ढकी हुई थी। मेसोजोइक काल को तीन खंडों में बांटा जाता है। ट्रायासिक काल 25 से 20 करोड़ वर्ष पूर्व तक, जुरासिक काल 20 से साढ़े चौदह करोड़ वर्ष पूर्व और क्रेटेसियस काल साढ़े चौदह से साढ़े छह करोड़ वर्ष पूर्व। डायनासोर इन तीनों कालखंडों में मौजूद थे, लेकिन यहाँ हम केवल जुरासिक काल के डायनासोरों पर बात करेंगे।
जुरासिक काल की जलवायु ठंडी व नम थी, जिसने डायनासोरों को पनपने में बहुत मदद की। प्रचुर वर्षा से उनके खाने पीने के लिए पर्याप्त वनस्पतियां पैदा होती थी और इस तरह वे फल फूल कर खूब बड़े होते गए। हम्म, यहाँ हम देख रहे हैं तरह तरह के डायनासोर। तो अभी मन में प्रश्न आता है, कहाँ गए ये डायनासोर? करीब 16 करोड़ वर्षों तक डायनासोरों ने धरती पर राज किया, लेकिन माना जाता है कि साढ़े छह करोड़ वर्ष पहले एक बहुत बड़ा उल्का पिंड धरती से टकराया। अनुमान है कि ये उल्का पिंड करीब 10 किलोमीटर चौड़ा था। इसकी टक्कर से इतनी धूल उठी और इतना धुआं पैदा हुआ कि जीव जंतुओं के लिए सांस लेना भी दुर्भर हो गया। धूल और धुएं के बादलों से पूरा वायुमंडल भर गया। सूरज की गर्मी व उजाले का धरती तक पहुंच पाना असंभव हो गया। इस दुर्घटना से पृथ्वी की जलवायु में भारी उलटफेर हुए। धरती का 70% जीवन नष्ट हो गया। कुत्ते से बड़े करीब करीब सभी जंतु मारे गए। केवल गिने चुने छोटे जीव जंतु जैसे मछलियां, छिपकलियां और कीड़े मकोड़े ही खुद को बचा पाए। डायनासोर की समूची प्रजाति विलुप्त हो गई। अगले करोड़ों सालों के दौरान एक बार फिर अनेक नए जीव पैदा हुए। उनमें से कुछ फिर से विलुप्त भी हुए। विलुप्त यानी एक्सटिंक्ट। अंततः नए जंतुओं की एक शाखा दो पैरों पर चलने वाले वानरों के रूप में विकसित हुई और उन्हीं के वंशज आज के सबसे बुद्धिमान जीव मनुष्य है। अभी कुछ शब्दावली देखते हैं। डायनासोर। डायनासोर रीढ़दार जंतुओं की एक विशेष प्रजाति थी जो करीब साढ़े छह करोड़ साल पहले विलुप्त हो गई। उनके जीवाश्मों से पता चलता है कि वे आज के पक्षियों से बहुत मिलते जुलते थे। बहुत से वैज्ञानिक मानते हैं कि डायनासोर ही आज के पक्षियों के पूर्वज है। उसके बाद हमने एक शब्द देखा, शाकाहारी। वनस्पतियों को अपना आहार बनाने वाले जंतु। मांसाहारी, दूसरे जंतुओं के मांस को अपना आहार बनाने वाले जंतु। सर्वाहारी, वनस्पतियों व जंतुओं को मतलब दोनों को अपना आहार बनाने वाले जंतु। सरीसृप, ठंडे खून वाले रीढ़धारी जंतु जो अंडे देकर अपनी प्रजाति को आगे बढ़ाते हैं। छिपकली, सांप, कछुए और मगरमच्छ आदि सरीसृप जाति में आते हैं। जीवाश्म, किसी जमाने में जीवित प्राणी के चट्टानों में छिपे अवशेष। अन्य अंगों की तुलना में हड्डियों और दांतों के जीवाश्म में बदलने की संभावना ज्यादा होती है। उल्कापिंड, सूर्य का चक्कर काटने वाले चट्टानी आकाशीय पिंड। वायुमंडल, धरती को चारों ओर से घेरे रखने वाली हवा व अन्य कणों की परतें। विलुप्त होना, किसी वनस्पति या जंतु प्रजाति का पूरी तरह खत्म हो जाना। Books That Speak सुन सकते हैं Anchor, Google podcast, Apple podcast यानी कि iTunes, Spotify. इसके अलावा Breaker, Stitcher, Castbox, Overcast, Pocket Cast, Radio Public, यहाँ पे भी आप Books That Speak का आनंद ले सकते हैं। इसके अलावा YouTube चैनल है Books That Speak और हमारी Website है www.booksthatspeak.com। शुक्रिया।